Hi everyone, so Nvidia Next direct hiring opportunity है नवीडिया की तरफ से, जिसमें बिल्कुल आपको डायरेक्ट टेस्ट देखने को मिलने वाला है। कोई भी शॉर्ट लिस्टिंग यहाँ पर नहीं होगी जिसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। टॉकिंग अबाउट दिस, आज हम इसके बारे में प्रिपरेशन के बारे में बात करने वाले हैं, क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है और बेसिकली क्या इसका शेड्यूल होने वाला है। तो फोर्थ ऑफ फरवरी को इसका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, जिसके लिए आप टेस्ट दे सकते हो। इवेंट के डिटेल्स यहाँ पे सारे मेंशन किए गए हैं, which you can read in the detail and apply. Okay, so यहाँ पर रजिस्ट्रेशन टेस्ट डिटेल्स वगैरह यहाँ पर लिखे हुए हैं। सबसे पहले आपका फोर्थ फरवरी जो है इसमें आपका टेस्ट होगा, that will be analytical reasoning, problem solving and basic technical skills test. And then next advance test होगा, which will be a hardware technical test. Okay, so talking about this, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं कि आपको क्या-क्या चीजें पढ़नी है, क्या-क्या चीजें प्रिपेयर करनी है, कैसे कैसे चीजें जाती हैं। Okay, so talking about this start करते हैं यहाँ पे। और देखो एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये टोटल दो ऑनलाइन टेस्ट में कंडक्ट कराया जाता है। दो ऑनलाइन टेस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और उसके बाद आपका एक पैनल डिस्कशन राउंड होता है, which will your final round. Okay, so this is the whole process. Now talking about this, यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि क्या चीजें होती है। तो देखो, अगर ये सबसे पहले हम बात करें तो इस पूरी, हम इसको लिखते हैं नवीडिया का ये जो प्रोग्राम है वो है नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट प्रोग्राम है। ये 2022 में भी कंडक्ट कराया गया था, तो उस बेस पे मैं आपको बताने वाला हूँ। दो टेस्ट होते हैं इसमें, एक होता है बेसिक, एक होता है एडवांस। ये चीज हमें क्लियर है। सबसे पहले आपको बेसिक टेस्ट जो होता है क्वालिफाई करना पड़ता है। इसमें कोई शॉर्ट लिस्टिंग नहीं होती, ये क्वालिफाइंग राउंड है। क्वालिफाइंग मतलब इसका एक सर्टेन कट ऑफ डिसाइड किया जाता है और जितने भी लोग उस कट ऑफ को क्लियर कर पाते हैं वो सभी लोग एडवांस वाले के लिए मूव कर जाते हैं। मतलब ये क्वालिफाइंग टेस्ट है, इसमें कोई भी ऐसा सच ऐसा नहीं होगा कि मतलब इस टेस्ट में कुछ अलग से शॉर्ट लिस्टिंग निकलेगी। जैसा आप मान सकते हो लगभग सेवेंटी परसेंट या एट्टी परसेंट कट ऑफ होगा, उससे अगर ऊपर आप सॉल्व कर पाते हो तो यहाँ पर चीजें आपके फेवर में जाएँगी। देन टॉकिंग अबाउट यहाँ पर इन्हें सिलेबस जो लिखा हुआ है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। दैट इज सबसे पहले जो आपका आता है वो होता है एनालिटिकल रीजनिंग। तो ठीक है, एनालिटिकल रीजनिंग यहाँ पर आपको कई चीजें दिखाता है। एनालिटिकल रीजनिंग में कोई भी क्वेश्चंस जो हैं वो वैसे नहीं आते हैं जो डायरेक्टली डायरेक्टली होते हैं। एनालिटिकल रीजनिंग का मतलब क्या होता है, देखो जैसे कि कई क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको कुछ ना कुछ रीजनिंग में फॉर्मूलाज यूज करने पड़ते हैं और उन फॉर्मूलाज के बेस्ड पर या फिर आप थिंकिंग के बेस पर उन चीजों को सोल्व करते हो। जो एनालिटिकल रीजनिंग होती है वो थोड़ी सी अलग होती है। एनालिटिकल रीजनिंग यहाँ पर क्या चीज कवर करती है, आपको कुछ ना कुछ एक चीज दी होगी, सपोज कोई डायग्राम दिया है, कोई चार्ट दिया है, या फिर कोई क्वेश्चन दिया है, कोई पैटर्न दिया है। सपोज हो सकता है कोई पैटर्न भी दिया हो, जैसे आपने इस टाइप की रीजनिंग देखी, देखी होगी जिसको हम सिंबॉलिक रीजनिंग कहते हैं, ठीक है, जिसमें एक कोई सिंबल बनाया, दूसरा कोई सिंबल बनाया, उनको मिला के कोई तीसरा सिंबल बनाया, ठीक है। सो इस टाइप के इस चीज को एनालिसिस करके ये रिजल्ट आया। तो ये वाली जो रीजनिंग होती है इसको हम एनालिटिकल रीजनिंग बोलते हैं बेसिकली, जिसमें आपको कोई भी चीज देख के एनालिसिस करनी पड़ती है और उसके बेस पर आप आंसर देते हो, ना कि कोई भी चीज फॉर्मूला बेस्ड यहाँ पर होती है। तो अगर आप Nvidia Next के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको यहाँ पर एनालिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं, बाकी की जितनी भी रीजनिंग है उसको आप यहाँ पर इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। देन बात कर लेते हैं नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट आपका जो सिलेबस में आता है वो आता है problem solving and basic technical skills test. इसका क्या मतलब है, देखो बेसिक टेक्निकल स्किल्स टेस्ट में आपसे जितने भी फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर साइंस होते हैं वो पूछे जाते हैं। अब मैं उसको भी कवर करके आपको एक बार बता देता हूँ कि वो क्या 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 होते हैं। पहले पे आता है OOPS, that is your object oriented programming skills, ठीक है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आती है। सेकंड पे जो आपका बेसिक स्किल्स टेस्ट होता है उसमें आपका आ जाता है यहाँ पर DBMS। तीसरा यहाँ पर आ जाता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम्स। इसमें कंपाइलर के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपसे, कंपाइलर डिजाइन अगर आप जानते हो तो कंपाइलर के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। और साथ ही साथ में इसमें एक सब्जेक्ट इसमें और ज्यादा और इंक्लूड होता है, that is security and networking, security and networks, ठीक है। तो ये अगर आप देखोगे तो ये चार पांच मेजरली ये चार पांच सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे जो जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे बेसिक टेक्निकल टेस्ट में यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। और जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है, प्रॉब्लम सॉल्विंग आप समझते ही हो, वो आपके डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम पे बेस्ड होती है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग के क्वेश्चंस आपसे डीएस और एल्गो के रिलेटेड पूछे जाते हैं और बेसिक स्किल्स टेस्ट में आपके सीएस फंडामेंटल्स कवर हो जाते हैं। तो बेसिक बात यह है कि आपको ओवरऑल पूरा कंप्यूटर साइंस यहाँ पर प्रिपेयर करना पड़ेगा फॉर Nvidia Next, क्योंकि कंपनी भी काफी बड़ी है, पे पैकेज आपको बहुत ज्यादा प्रोवाइड कराती है और मल्टीपल रोल्स हैं इसके लिए, एक बड़ी हायरिंग है। सो ये सब आपको प्रिपेयर यहाँ पर करना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स के क्वेश्चन लेवल की। तो जो डेटा स्ट्रक्चर्स और एल्गोरिथम की जो क्वेश्चंस का लेवल होता है वो आप ये मान सकते हो कि ये लगभग होता है आपका, आ, आप ये बोल सकते हो कि आपको लीट कोड की भाषा में बता देता हूँ, लीट कोड के मीडियम से लिटिल बिट ट्रिकी आप बोल सकते हो, क्योंकि 2022 के कुछ क्वेश्चंस मैंने देखे हैं। सो जैसे कि अगर आपने लीट कोड के कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे तो उसमें जैसे एक मान लो एक क्वेश्चन है ट्रिपलेट सम, ठीक है, एक हम एग्जांपल लेते हैं ट्रिपलेट सम है, जिसमें हमें एक ट्रिपलेट ढूंढना है जो कि जाके एक फाइनल सम हमको आउटपुट में देगा। अब ये लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन आपका यही रहेगा, कुछ इसी टाइप का क्वेश्चन रहेगा, उसमें एक दो कुछ कंडीशंस लगा देते हैं, एक दो कंडीशंस लगा देते हैं बीच में कि जैसे कि कैसे होगा, जैसे ट्रिपलेट तो हमको ढूंढना है बट ऐसा ट्रिपलेट ढूंढना है जो कि एक दूसरे का मल्टी मल्टीपल हो, मल्टीपल हो, जैसे कि टू फोर सिक्स, ठीक है, टू फोर सिक्स जो एक दूसरे के मल्टीपल है, ठीक है, या फिर डिवाइडेंट हो। तो मतलब क्वेश्चन तो वही है, बस बीच में एक थोड़ा सा ये कोई ट्रिक लगा देते हैं, बस ये इनका काम रहता है। तो एक मीडियम लेवल का क्वेश्चन होगा जिसमें बीच में एक थोड़ी सी कोई छोटी मोटी कंडीशन लगी होगी, तो उस टाइप के आपको क्वेश्चंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो ये टेस्ट आपका फोर्थ फरवरी को स्टार्ट होने वाला है और आप देख सकते हो साढ़े आठ बजे आपका टेस्ट है। उसके बाद जो एडवांस टेस्ट है ये इलेवेंथ फरवरी को कंडक्ट कराया जाएगा, जो कि हार्डवेयर टेक्निकल टेस्ट होगा। इसके बारे में हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, बिकॉज अभी सबसे पहले हम फर्स्ट वाले पे फोकस कर रहे हैं और उसके बाद यहाँ पर आपके इंटरव्यू शेड्यूल होते हैं। तो इसको अप्लाई करने का भी लिंक मैं अभी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूंगा, जिससे आप अप्लाई कर सकते हो। आई होप आपको इस वीडियो से इस चीज में क्लैरिटी मिली होगी। Thank you so much for watching.